बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my chemist family. ये है आपका favourite channel your Free Academia, उन बच्चों का चैनल जो chemistry समझ कर पढ़ना चाहते हैं। रट्टे वालों के लिए है कोई और चैनल। सब बोले ten time my passion my chemistry. Now study time starts. Okay बच्चों, कल हमने अपने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट किए थे chapter no 8 की exercise के। आज हम रिमेनिंग अपने लॉन्ग क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। मैं आपको साथ बताऊंगा कि आपने इस लॉन्ग क्वेश्चन आंसर को कैसे अटेम्प्ट करना है और ये बुक पे कहाँ पर लिखा हुआ है। सारा कुछ रीडिंग पर अवेलेबल होता है, बस आपने उसको सर्च आउट करना होता है ये पॉइंट कहाँ पर और किस तरह लिखा हुआ है और उसको अटेम्प्ट कैसे करना है अकॉर्डिंग टू the question. तो बच्चों लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को लाइक करें, एक अच्छा सा कमेंट करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक फ़ौरन पहुँच जाए। ओके बच्चों, question number 1 is compare and contrast the properties of alkali and alkaline earth metals. तो बच्चों जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसके अंदर आपको कंपैरिजन दिया हो, कंट्रास्ट का मतलब होता है कंपैरिजन की मतलब कि आपने बताना है कि अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स की प्रॉपर्टीज के अंदर बताना है कि क्या उनके दरमियान डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज है। तो सबसे पहले तो आपने बताना है कि अल्कली मेटल्स क्या होते हैं, फिर उसके बाद बताना है आपने अल्कलाइन अर्थ मेटल्स क्या होते हैं। और आपको पता है जब भी हमने प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा था तो हमने इसकी दो प्रॉपर्टीज़ के फैक्टर में पढ़ा था। एक हमने पढ़ा था फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरा पढ़ा था chemical properties of point of view से। आपने बताना है कि अल्कली मेटल्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है। ये मैं आपको नेक्स्ट में बताऊंगी कि फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में हमने कौन कौन से पॉइंट लिखते हैं और केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हमने क्या लिखना है बच्चों। केमिकल प्रॉपर्टीज़ में आपने लिखने हैं रिएक्शंस के अल्कली मेटल्स कैसे रिएक्ट करें अपने साथ, मींस metals metals के साथ, और कैसे वो नॉन मेटल्स के साथ रिएक्ट करें और अल्टीमेटली प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। Question number 2 is discuss the inert character of silver and gold. बच्चों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्होंने इसे पूछे कि सिल्वर और गोल्ड का इनर्ट करेक्टर डिस्कस करें। तो बच्चों आपको पता है इनर्ट करेक्टर जो है वो क्या होता है कि एक पर्टिकुलर एक करेक्टर होता है जो कि स्पेसिफिक मेटल्स शो करते हैं और वो सिर्फ और सिर्फ कौन शो करते हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, वैसे उन्होंने यहाँ पूछा नहीं, मैं आपको सिर्फ बताने के लिए समझाने के लिए कह रही हूँ। प्लेटिनम ये हमारे पास सिर्फ और सिर्फ इनर्ट करेक्टर के मेटल्स हैं, सिर्फ सिर्फ तीन मेटल्स ऐसे हैं जो कि इनर्ट करेक्टर शो करते हैं, मीन्स कि उनकी रिएक्टिविटी का जो रेट होता है बहुत रिड्यूस्ड होता है। ये आपकी बुक के ऊपर बहुत अच्छी तरह लिखा हुआ है। उन्होंने बताया कि इनर्ट करेक्टर ये क्यों शो करें। मैंने जब लेक्चर दिया था तो मैंने आपको बताया था इनकी रीज़न क्यों है, क्योंकि इनके जो प्रोसेस ऑफ फिलिंग होती है ना डी ऑर्बिटल्स के अंदर वो कंप्लीट हुआ होता है। ठीक है, ये आप वो लेक्चर ले लो ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए कि इस क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है। उसके बाद आपने इसके बताना है इसके डेली लाइफ में यूजेस क्या है और उसके बाद आपने इसको बताना है कि इसके केमिकल रिएक्शन अगर कर रहे हैं तो वो किस तरह के केमिकल रिएक्शन कर रहे हैं। बेसिकली आपके बुक पर मेंशन नहीं है केमिकल रिएक्शन और ना ही ये केमिकल रिएक्शन करते हैं। आपने इसके बाद बताना है कि इसके ऊपर एसिडिटी का या बेसिसिटी का क्या इफेक्ट होता है और डेली लाइफ के अंदर हम इसको बिल्डिंग पर्पजेज के लिए अपने हाउस होल्ड के अंदर कहाँ कहाँ यूज़ कर रहे हैं। Question number 3 is why cations are smaller and anions are bigger in size than the respective neutral atoms. बच्चों ये कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है जिसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन करती हूँ। आपको पता है जो न्यूट्रल एटम्स होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल एटम के पास कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं होती कि उसने इलेक्ट्रॉन्स को लूज किया या इलेक्ट्रॉन को गेन किया। आपको पता है कैटियन कब बनता है? जब वो एक इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, लूज करता है। जब एक एटम से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं तो क्या होता है, जो अल्टीमेटली रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गली जो होते हैं वो न्यूक्लियस की तरफ क्या हो जाते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं। और अल्टीमेटली इसकी रीजन से क्या होता है कि जो साइज होता है ना एटम का वो रिड्यूस्ड कर जाता है। ठीक है, साइज एटम का क्यों इंक्रीज करता है? क्योंकि उसके अंदर शेल्स की इंक्रीजमेंट हो रही होती है, इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो रहे होते हैं। जब इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाते हैं शेल्स में से तो क्या होता है कि जो रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्गली न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो कैटायंस होते हैं वो क्या होते हैं, स्मॉलर इन साइज होते हैं। अब अगर in relation to anions check करें तो एनियंस क्या होते हैं, एनियंस का जो साइज होता है वो ग्रेटर होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है एनियंस कब बनते हैं, जब वो क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं किस चीज़ को, इलेक्ट्रॉन को। जाहिर बात है जब एडिशन हो रही है इलेक्ट्रॉन्स की तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो न्यूक्लियस से दूर दूर जा रहे हैं, शेल्स इंक्रीज कर रहे हैं। जब इलेक्ट्रॉन्स को आप डाल रहे हो, रिपल्जन भी तो हो रही है ना, इलेक्ट्रॉन्स एक डाल रहे हो आप, एक शेल सपोज देखो यहाँ इलेक्ट्रॉन है, अब आपने दूसरा इलेक्ट्रॉन डाला है तो दूसरी शेल में आगे वो डाला है, तो इन दोनों की भी आपस में रिपल्जन होगी, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की, दोनों सेम चार्ज सामने आ जाए तो रिपल्जन होती है ना बच्चों। अगर नेगेटिव चार्ज होगा, सेम ऑपोजिट चार्ज होगा तो अट्रैक्शन होगी। अब यहाँ पर रिपल्जन हो रही है, रिपल्जन के नीचे में क्या होता है कि शेल्स जो होती है वो इंक्रीज करती जाती हैं, जिसकी वजह से जो एनियंस होते हैं उनका स्मॉलर ग्रेटर साइज होता है, जबकि कैटियंस का जो होता है वो स्मॉल होता है as compare to neutral atoms. Okay बच्चों, question number 4 is discuss why hardness and softness of metal depends upon its metallic bonding. उन्होंने पूछा कि हार्डनेस और सॉफ्टनेस मेटालिक बॉन्डिंग पे क्यों डिपेंड करती है। तो बच्चों आपको पता है जब भी मेटालिक बॉन्डिंग होती है तो उसके अंदर क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना वो सी पूल के अंदर होते हैं। सी पूल से मुराद यहाँ पर क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स का एक पूल बना होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स घूम फिर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स। अब जितने इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते जाएंगे तो अल्टीमेटली क्या होगा, जो मेटालिक बॉन्डिंग है वो भी इंक्रीज करेगी। जब मेटालिक बॉन्डिंग इंक्रीज करेगी तो अल्टीमेटली हार्डनेस भी इंक्रीज करेगी। जितने भी किसी मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स कम होंगे, मींस कि उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स कम है तो मेटालिक बॉन्डिंग कम हो रही है। मेटालिक बॉन्डिंग की मेनली रीजन क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो आपस में अट्रैक्शन करते हैं काज, ठीक है, रिपल्जन क्रिएट होती है, अट्रैक्शन क्रिएट होती है, what ever it is. तो इसके पीछे रीजन क्या बन रही है कि मेटालिक बॉन्डिंग, जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीज करते जाएंगे उतनी हमारे पास जो होगी मेटालिक बॉन्डिंग इंक्रीज करती जाएगी और अल्टीमेटली उतनी उसकी फिजिकल अपीयरेंस के अंदर हार्डनेस इंक्रीज करती जाएगी। अब आपको मैं अगर पोटेशियम की एग्जांपल से समझाऊं बच्चों, आपने जिस समय आपको समझा रही हूँ आपने उसी तरह पेपर के अंदर इसको लिख कर आना है। पोटेशियम के अंदर देखो 2, 8 और 2, ठीक है, और मैग्नीशियम के अंदर देख लेते हैं हम, सपोज हम सोडियम के साथ देख लेते हैं 2, 8 और 1। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर टू, टू इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं मेटालिक बॉन्डिंग के अंदर, यहाँ पर 1 इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहा है। तो देखो अब हमने बहुत बार कॉमनली पढ़ा है कि सोडियम को आप बहुत इजीली नाइफ से कट कर सकते हो एज कंपेयर टू पोटेशियम। ये रीजन थोड़ा सा माइनर डिफरेंस किस लिए आ रहा है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन्स की एडिशन से आ रहा है। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स आप ऐड करते जाओगे उतनी उसकी क्या होगी, हार्डनेस इंक्रीज कर जाएगी। अगर आप पोटेशियम को रिलेट करो किसके साथ, सपोज हम कर लेते हैं फ्रांसियम के साथ कर लेते हैं। फ्रांसियम जो होता है सबसे ज़्यादा लीस्ट पे होता है इस ग्रुप वन के अंदर। तो क्या होता है, ये सॉलिड इन करेक्टर होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमारे पास क्या होता है, हार्डनेस इंक्रीज कर जाती है due to intensive extensive amount of electrons metallic bonding की वजह से। ओके बच्चों, question number five is give the reaction of sodium with water, oxygen, chlorine and hydrogen. बच्चों ये आपकी बुक के ऊपर रिएक्शंस गिवन है, पूरा टेबल बनाया हुआ है जहाँ पे अल्कली और अल्कलाइन अर्थ metals बने हुए हैं, तो आप वहाँ से देखकर कर सकते हो इसको, इसको मुझे करवाने की जरूरत नहीं है। Question number six is what are the physical properties of calcium metal, give its most important बच्चों क्वेश्चन। उन्होंने पूछा कि physical properties of calcium metal की, तो आपकी बुक के ऊपर कैल्शियम मैग्नीशियम की प्रॉपर्टीज स्पेसिफिक दी हुई है और उनके यूजेस भी दिए हुए हैं। कैल्शियम की प्रॉपर्टीज में अब आपने यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज आ गई है। फिजिकल प्रॉपर्टीज में बच्चों क्या क्या आता है, उसकी अपीयरेंस आती है सबसे पहले कि वो अपीयर कैसे होता है। उसके बाद उसका कलर फ्लेम आता है कि वो अगर उसको आप ऑक्सीडाइज करो या आग के ऊपर रखो तो क्या उसका कलर फ्लेम आ रहा है। उसकी डेंसिटी आती है, उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट आता है। ये आपका बुक पे टेबल बना हुआ है, मैं बार बार कह रही हूँ कि बुक को अच्छी तरह देखो, सब कुछ वहाँ पे गिवन है, कोई बाहर से चीज़ नहीं आई हुई। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो क्वेश्चन है उसको उन्होंने चेंज किया हुआ है, जो कि मैं आपको समझा रही हूँ, जो अगर इरेलीवेंट आ रहा है या आपको उसके थोड़ी सी आपको अपने कॉन्सेप्चुअल बेस जो दिमाग है उसको लड़ाना पड़ रहा है, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। लेकिन जो आपकी बुक के ऊपर लिखा है वो आपने वहीं से करना है। उसके बाद आपने इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी लिखनी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू लिखनी है, ठीक है, इसकी वो लिखनी है आपने, स्टेट लिखनी है, सॉलिड में होता है, लिक्विड में होता है, गैस में होता है, ये सारी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज है। उसके बाद आपने इसके यूजेस बताने हैं, आपकी यूजेस बुक के ऊपर गिवन है, ठीक है। तो मैं अगर आपको अब यूजेस ऊपर जाऊँगा बताने आपको तो टाइम ही वेस्ट होगा, तो आपकी बुक के ऊपर सब कुछ मेंशन है already. Question number seven is write down the chemical properties of non metals. Most important question बच्चों। अब केमिकल प्रॉपर्टीज आएंगे नॉन मेटल्स की। अब आपकी बुक पे जितने भी, बुक पे कह रही हूँ, इस चैप्टर के अंदर नॉन मेटल्स के जितने भी रिएक्शन है आपने सारे लिख देने हैं, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है। जितने रिएक्शन है हेडिंग लिखनी है, reaction of halogens with hydrogen, समझ लो हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, ठीक है। ये आपकी बुक पे एक एग्जांपल है रिएक्शन ऑफ नॉन मेटल्स की। उसके अलावा लिख दो रिएक्शन विद वाटर। ये सारे के सारे जब भी कोई एलिमेंट किसी साथ मींस के इन कॉम्बिनेशन आता है और न्यू प्रोडक्ट बनाता है तो वो हमारे पास क्या होता है, एक केमिकल रिएक्शन होता है और वो केमिकल प्रॉपर्टीज को ही शो कर रहा होता है। तो आपकी इस चैप्टर के अंदर जितने भी नॉन मेटल्स के साथ रिएक्शन है आपने सारे के सारे इस क्वेश्चन के अंदर लिख देने हैं। क्वेश्चन के मार्क्स ज़्यादा होंगे वैसे तो इस जो मैंने आपको अभी पेपर स्कीम बताई है उसके मुताबिक तो इसके अंदर लॉन्ग नहीं है, लेकिन अगर दिसंबर के अंदर क्योंकि जो आपकी पेपर स्कीम है वो रीन्यू होती रहती है, अगर खुद खुदा ना खास्ता इसमें से अगर लॉन्ग आ गया तो मैं इसके लिए दोबारा स्पेसिफिक करके वीडियोस बना दूंगी कि इस चैप्टर के अंदर से कैसे इसको लॉन्ग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। सारे पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगी ग्रुप्स के अंदर। तो अभी फ़िलहाल आप लोग इसको अच्छी तरह इतना पढ़ो कि अगर खुदा ना खास्ता आ गया इसमें से तो आपको उस टाइम पर ज़्यादा बर्डन ही फील होगा, आप इसको आराम से रिवाइज कर सकते हो। Question number eight is compare the physical properties of metals and non metals. तो बच्चों यहाँ पर उन्होंने फिजिकल प्रॉपर्टीज का रिलेशन बताया मेटल्स और नॉन मेटल्स के दरमियान। तो आपको पता है फिजिकल प्रॉपर्टीज और मेटल्स और नॉन मेटल्स आपने क्या बताना है, इसकी अपीयरेंस बतानी है, इनकी स्टेट कौन सी होती है, ये आपकी बुक पे भी मेंशन है। फिजिकल मेटल्स के स्टार्ट के ऊपर introduction के ऊपर भी गिवन है उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज और नॉन मेटल्स के स्टार्ट के ऊपर भी उनकी प्रॉपर्टीज गिवन है, ठीक है। मैं सेपरेटली नहीं करवा रही हूँ, आपकी बुक के ऊपर गिवन है, गिवन है, गिवन है, ठीक है।
Question number 9 is how can you compare the softness and hardness metal. Same बच्चों वही क्वेश्चन है यहाँ पर जो मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता चुकी हूँ। Question number 10 is give the chemical properties of magnesium and वही सेम क्वेश्चन जिसे मैंने आपको यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज, या उन्होंने कैल्शियम की पूछी है, यहाँ पर उन्होंने केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नीशियम पूछा है। ये बच्चों आपका रिएक्शन आता है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के अंदर, जो टेबल गिवन है ना वहाँ पर मैग्नीशियम के रिएक्शन गिवन है 2 टू 3, वहाँ पर ये क्वेश्चन का आंसर गिवन है, ठीक है। मैं आपको बार बार कहती हूँ आपको बाहर से बेशक मत आए, लेकिन एटलीस्ट आपको अपनी बुक के पेज नंबर का पता होना चाहिए कि ये क्वेश्चन कहाँ पर गिवन है, ठीक है। रट्टा मारने का मैं कह रही हूँ, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करो, उसके बाद रट्टा मारो, पता होगा क्वेश्चन कहाँ पर गिवन है, किस टॉपिक में से आया है, किस टॉपिक में से आया है, उसके साथ साथ किस स्पेसिफिक क्वेश्चन के अंदर आपने इसका आंसर लिखना है, कोई क्वेश्चन आ गया आपको, ठीक है। तो ये इन चीज़ों के बारे में आप लोग अवेयर आ करो। Question number 11 is write a comprehensive note on the electropositive character of जो ये भी आगे बुक पे गिवन है ऑलरेडी, ठीक है। मेटल्स के introduction के फौरन बाद आपको ये एक पूरा टॉपिक मिल जाएगा। Question number 10 is compare the ionization energy of alkali and alkaline earth metals. ये क्वेश्चन जो है समझाने वाला है, ये मैं आपको भी समझाती हूँ। अब उन्होंने पूछा कि आयनाइजेशन एनर्जी कंपेयर करनी है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स की और अल्कली मेटल्स की। बच्चों आप इसको अगर आपने चैप्टर नंबर आप पीछे जाओ जहाँ पर हमने पीरियड और ग्रुप्स के बारे में पढ़ा था, वहाँ मैंने आयनाइजेशन एनर्जी का आपको ट्रेंड समझाया था, ठीक है, कैसे पीरियड के अंदर और ग्रुप के अंदर चेंज हो रहा है। सेम यहाँ पर, क्योंकि अगर हम एज अ पीरियड देखें, सोडियम है हमारे पास, ठीक है, और मैग्नीशियम, हम इसी कॉमन प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखते हैं क्योंकि इसका हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज भी पढ़ा और आयनाइजेशन एनर्जी भी हमें याद है, ठीक है। अगर हम इन दोनों का सिर्फ देखें तो आपको पता है सोडियम की जो आयनाइजेशन एनर्जी होती है वो होती है प्लस फोर नाइन्टी सिक्स, जबकि मैग्नीशियम की होती है प्लस सेवन थर्टी एट। हमने इसके फैक्टर के पीछे एक रीजनिंग पढ़ी थी, वो क्या थी, इलेक्ट्रॉन्स की अट्रैक्शन किस चीज़ की तरफ, टुवर्ड्स द न्यूक्लियस। जैसे जैसे आप पीरियड की तरफ मूव करते हो तो क्या होता है, जो न्यूक्लियर चार्ज होता है वो इंक्रीज करता है, मींस कि न्यूक्लियस की अट्रैक्शन जो आउटर मोस्ट एटम की तरफ होती है वो इंक्रीज करती है, जिसकी वजह से हमें डबल एनर्जी देनी पड़ती है कि इलेक्ट्रॉन्स को हम क्या करें, बाहर निकाल लें, ठीक है, एज कंपेयर टू जो स्टार्ट ऑफ द पीरियड हमारे पास एलिमेंट प्रेजेंट है। सोडियम और मैग्नीशियम का बच्चों यही केस होता है कि जो सोडियम होता है वो start of the period present होता है, ठीक है, इसके ऊपर जो इलेक्ट्रॉन्स की जो अट्रैक्शन होती है न्यूक्लियस की तरफ वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती एज कंपेयर टू मैग्नीशियम, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो इनका ट्रेंड होता है, अगर हम इन पीरियड की बात करें, क्योंकि हमारे पास सिर्फ फर्स्ट टू पीरियड्स होते हैं किस चीज़ के, अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के, तो इनका ट्रेंड वहां पर किस चीज़ पे स्पेसिफिक किया जाता है, according to the nuclear charge. ये वो बात सेम ही है जो हमने पहले पढ़ चुके हैं पीरियड और ग्रुप्स के अंदर, सिर्फ इसको आपने रिलेट करना है कि इस चैप्टर के अकॉर्डिंग जो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बताती हूँ इन ग्रुप्स। अब अगर हम पहले सबसे पहले अल्कली मेटल्स देख रहे हैं तो बच्चों अल्कली मेटल्स के सबसे पहले स्टार्ट पे क्या आता है, लिथियम आता है और एंड पे सीसियम आता है। तो आपको पता है जैसे डाउन द ग्रुप आप जाते हो तो क्या होता है, एटॉमिक साइज जो होता है वो इंक्रीज करता है। जाहिर बात है जब एटॉमिक साइज इंक्रीज करे तो इलेक्ट्रॉन्स की जो शेल होती है वो भी इंक्रीज कर रही है, मीन शेल्स में इंक्रीजमेंट हो रही है। इलेक्ट्रॉन्स की जो अट्रैक्शन होती है न्यूक्लियस की तरफ वो क्या हो जाती है, वो लेसन हो जाती है। इन रिटर्न हमें लेस एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है कि इलेक्ट्रॉन्स को हम किक आउट कर सके किससे से, उसकी शेल्फ में से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम डाउन द ग्रुप बात करें in case of alkali metals तो क्या हो रहा है, हमारे पास जो आयनाइजेशन एनर्जी का ट्रेंड है वो डिक्रीज कर रहा है। And same goes for alkaline earth metals, ठीक है। सेम बात है, आप इसके अंदर अल्कलाइन अर्थ मेटल्स की कोई भी एग्जाम्पल ले लो, बरीलियम या फिर बेरियम ले लो, ठीक है, ये दो ले लो एलिमेंट, क्योंकि स्टार्ट ऑफ द पीरियड हमारे पास ग्रुप सॉरी बेरिलियम आता है और एंड पे बेरियम आता है। तो आप किसी की भी एग्जांपल लेके अपने इस कॉन्सेप्ट को उनको चेकर तक पहुंचा सकते हो। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। I hope so कि आपको क्वेश्चन की अच्छी तरह समझ आई होगी, लेकिन अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन में अंदर मुश्किल आ रही है, आपको समझ नहीं आ रहा कि इस क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है, तो do mention in the comment section में आपको अच्छी तरह ब्रीफली इसको एक्सप्लेन कर दूंगी या इसके ऊपर अलग से वीडियो लाजमन बना दूंगी ताकि पेपर में जाके आपकी कोई गलती ना रहे। तो बच्चों कल मिलते हैं एक नए लेक्चर वीडियो के साथ, तब तक के लिए फी अमान अल्लाह।